अनुराग करश्यप की मुश्किले लगातार बढ़ती ही जा रही हैं ऐसे में अब कंगना ने उनका एक पुराना वीडियो शेयर किया है और लिखा है कि देखिये किस तरह से अनुराग करश्यप बता रहे हैं बच्चे को कैसे मोलेस्ट करते हैं ये वीडियो काफी जादा च कैप्शन दिया है मैंने भावनात्मक के दिसुसाइट गैंग की बात की थी जिन्होंने SSR की हत्या की और मुझे अपनी जान लेनी की ओर धकेला कई लोग पूछते हैं कि वो दूसरे के साथ ऐसा क्यों करते हैं अनुराग को सुनिए वो बता रहे हैं कि कैसे एक बच्चे क को मॉलस्ट करते थे वो ये वो लोग हैं जो हर्ट कर रहे हैं लेकिन उन्हें लगता है कि दूसरों को हर्ट करना ही जवाब है ट्विटर पर ये वीडियो किसी यूजर ने शेयर किया है कंगना ने इसको शेयर किया अनुराग इसमें बता रहे हैं कि वो कैसे बच्चे को ले जाकर थपड मारते थे उसे, हाला कि बाद में वो बच्चे को गले लगाते हैं और बच्चे के सामने रोते भी हैं, अनुराग बताते हैं कि वो सीनियर थे, उनके अंदर घुसा था, क्लास में एक छोटा लड़का था, वो उसके साथ वही बरताओ करते थे जो उनके साथ किया जाता था, वो बता रहें कि मैं उस बच्चे को किनारे ले जाता था, फिर धपड लगाता था, जब वो डर जाता था तो मैं ऐसे गले लगाता था और उससे कहता था कि मैं तुमसे प्यार करता हूं, उन्होने बताइऔ कि ये बच्चा जब 2-3 मेने से esperar हो गया था, कि उसके साथ क्या हो रहा है तो उसमें पेरेंट्स को चिट्थी लिखी उसके माता पिता मेरे घर आकर सामने खड़े हो गए और पूशन लगे कि कहा है वो लड़का वो उसके साथ खड़ी थे मैं खुद पर शर्मिंदा था उस वक्त मुझे वो चीजने समझ नहीं आ रही थी म मैं ने उनसे कहा कि मैं इस लड़के से प्यार करता उस मरथ में मुझे किसी ने समझाया नहीं मैं ऐसे ही बढ़ा हुआ और मुझे लगा कि अब मैं दूस्रों के साथ ऐसा कर सकता हूँ और मुझे नहीं पता कि सेक्श्शॉयालिटी क्या है बता दे अनुराक पहले ब एक दिनी मॉलेस्ट किया था अब वो इसी पर बोल रहे थे कि उन पर इसका क्या असर हुआ है